ओम श्री गणेशाय नमः। जय श्री सीताराम भक्तों। भक्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर घर में रखी हुई मूर्ति आपको थोड़ी सी अजीब लग रही है, पहले के मुकाबले आपके अंदर नकारात्मक ऊर्जाओं का प्रभाव अगर महसूस हो रहा है, पूजा पाठ बीच में से ही छोड़ के उठ जाने का मन करता है और आपको ऐसा लगता है कि आपके शरीर के अंदर जैसे पहले ऊर्जा थी अब वैसी नहीं रही है, पूजा पाठ में अब उतना मन भी नहीं लगता, तो दोस्तों, प्यारे भक्तों, आप ये समझो कि आपके घर में रखी मूर्ति अब प्रेतों ने वास ले लिया है। दरअसल कहने का तात्पर्य यह है कि कई बार ऐसा होता है कि हम पूजा पाठ में कुछ त्रुटियां करने लगते हैं या पूजा पाठ अच्छे ढंग से नहीं करते हैं और इस वजह से घर में रखी मूर्ति जो घर के ही प्रेत होते हैं वो उसी में अपना वास बना लेते हैं। और आप करते तो देवता की पूजा है, लेकिन वो सारी पूजा उन प्रेतों को मिलती है जो कि मूर्ति के अंदर वास कर चुके हैं। और ऐसा हो रहा है, आपने महसूस किया है, तो इसका उपाय बड़ा ही सरल है। सरल का मतलब ये है कि आपको करना कुछ नहीं है, बस 11 दिन तक मूर्ति की पंचोपचार विधि से पूजा करनी है और साथ ही साथ जो भी मूर्ति है उसके मूर्ति के शरीर के ऊपर, कहने का तात्पर्य यह है कि आप मूर्ति पर भीमसेन कपूर जो आता है या नॉर्मल कपूर भी आपके इधर मिलता है, उसको क्या करें, उसको आप पाउडर बना लें। पाउडर बनाने के बाद थोड़ा सा उठाएं और जो मूर्ति है, मूर्ति के शरीर के ऊपर वो कपूर लगाएं और कपूर लगाने के बाद आपको साफ जल से स्नान कराना है। इतना आपको 11 दिन तक लगातार करना है। ये विधि अगर आप करते हैं तो आपकी मूर्ति पहले से और अधिक ऊर्जावान हो जाएगी। देखिए, भगवान की शक्ति तो सर्वोपरि है, लेकिन अगर आप मूर्ति घर में रखते हैं, उसकी पूजा करते हैं, तो आपको ये भी ध्यान देना है कि जो घर के प्रेत हैं वो आपकी मूर्ति में ना वास ले लें। आपको ये विधि अगर आप करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। दरअसल ऐसा अक्सर होता है कि जो मूर्तियाँ रखी होती हैं, कुछ मूर्तियाँ खोखली होती हैं अंदर से। आपको सर्वप्रथम तो ये बता दूं कि आपको अंदर से आपको देखना है, मतलब देख तो नहीं सकते हैं, आपको अंदाज़ा लगाना है कि वो मूर्ति खोखली नहीं होनी चाहिए और जो बिल्कुल भरी हुई मूर्ति होती है वही आपको रखनी है। मूर्ति आपने रख तो ली है, लेकिन जो मूर्ति को रोज़ स्नान कराना होता है, पंचोपचार विधि करना होता है, पुष्प आपको अर्पित करना होता है, कपूर दिखाना होता है, अगर आप ऐसा नहीं कुछ भी करते हैं तो आपकी मूर्ति अवश्य ही प्रेत ने वास ले ली।
ऐसा होता है कि अगर आप कपूर नहीं दिखाते हैं तो वो मूर्ति के अंदर अचानक या फिर जो घर के प्रेत होते हैं वो उसके अंदर वास ले ही लेते हैं। आपको इतना ज़रूर ध्यान रखना है। और ये जो विधि बताई आप करके देखो, ग्यारह दिन के अंदर आपको ऊर्जा डबल मिलेगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना भक्तों, और ये Balaji का ही चैनल है तो सपोर्ट करो, दस हज़ार सब्सक्राइबर तक तो पहुंचाओ ही हमें। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री सीताराम।